एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तक का फोर्थ एग्जाम्पल देखिए। शीशे के 50 सेंटीमीटर भुजा के एक वर्गाकार स्लेब जिसकी मोटाई 10 सेंटीमीटर है की पतली फलक पर नौ गुणा दस की घात चार न्यूटन का अपरूपक बल लगा है। दूसरा फलक, दूसरा जो पतला फलक है वो फर्श से रिबेट किया हुआ है। ऊपरी फलक कितनी विस्थापित हो जाएगी? एक बार इस क्वेश्चन को आप लोग समझ लीजिए कि हमें इस क्वेश्चन के अंदर बता रखा है कि एक वर्गाकार शीशे का फलक है, वर्गाकार है और जो पतला फलक है उसके ऊपर बल लगाया गया है। ये इस तरीके से वर्गाकार फलक है और ये वाला जो फलक है वो पतला फलक है। इसके ऊपर जब बल लगाया जाता है तो ये अपने जो निचला फलक है वो स्थिर अवस्था में है, रिबेट किया हुआ है। इस तरीके से इसके ऊपर बल लगाया गया है। ये जो बल है उसकी वैल्यू हमें इस क्वेश्चन में बता रखी है, नौ गुणा दस की घात चार न्यूटन का बल काम कर रहा है। वर्गाकार फलक की जो भुजा है वो है 50 सेंटीमीटर और इसकी जो मोटाई है वो है 10 सेंटीमीटर। यहाँ से यहाँ तक की जो मोटाई है, ये वाली जो मोटाई है इस बिंदु से इस बिंदु की, वो 10 सेंटीमीटर है। यहाँ से यहाँ तक की जो ऊंचाई है वो भी 50 सेंटीमीटर है। ये वाला जो फलक है वो है स्थिर फलक, ये स्टैटिक पोजीशन में है दोस्तों। यहाँ से आप देखिए कि ये जो बल लगाया गया तो इसके बाद में जब ये विस्थापित हुआ डेल्टा एक्स, इसकी वैल्यू हमें ज्ञात करनी है। हमें क्वेश्चन में एफ की वैल्यू दे रखी है, तो इसमें अपरूपण उत्पन्न हो जाता है और शीशे का जो अपरूपण गुणांक है वो 5.6 गुणा दस की घात नौ न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। यहाँ से जिस फलक के ऊपर बल लगाया जा रहा है उस फलक का क्षेत्रफल हम ज्ञात कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा लंबाई गुणा चौड़ाई, तो 50 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर, तो ये आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इससे हम 500 गुणा दस की घात माइनस चार मीटर स्क्वायर भी पुट कर सकते हैं दोस्तों। इसके पश्चात आप देखिए हमें, हम जानते हैं कि जो प्रतिबल है वो बराबर होता है प्रत्यास्थता गुणांक इंटू विकृति के। प्रत्यास्थता गुणांक ये बराबर होगा प्रत्यास्थता गुणांक नीटा इंटू विकृति। तो यहाँ पर जो प्रतिबल है वो है एफ बट्टे में ए बराबर होगा नीटा और विकृति है वो है डेल्टा एक्स अपॉन में एल। जो अपरूपण विकृति है दोस्तों, अपरूपण विकृति, तो अपरूपण विकृति होती है फाई बराबर डेल्टा एक्स बट्टे में एल। ये जो एल है वो है इस भुजा की दोनों समांतर फलकों के मध्य की दूरी, जो कि 50 सेंटीमीटर क्वेश्चन में दे रखी है। फाई ये वाली भुजा या ये वाला कोण होता है, ये वाला कोण होता है, तो डेल्टा एक्स अपॉन में यहाँ से दूरी इसके तुल्य होती है। हमें इस क्वेश्चन में डेल्टा एक्स ज्ञात करना है, तो डेल्टा एक्स बराबर हम पुट कर देंगे एफ बट्टे में ए इंटू में एल बट्टे में नीटा, इन सब की वैल्यू पुट कर दीजिए। डेल्टा एक्स, एफ की वैल्यू हमें दे रखी है नौ गुणा दस की घात चार, एल का मान है पचास सेंटीमीटर मतलब पॉइंट फाइव अपॉन ए का मान है हमें ये दे रखा है पाँच सौ गुणा दस की घात माइनस चार, फिर नीटा जो हमें पाँच पॉइंट छः गुणा दस की घात नौ दे रखा है। अब यहाँ से हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों क्या आ जाएगा, नौ को जब इससे गुणा करेंगे तो चार पॉइंट पाँच, चार पॉइंट पाँच बट्टे में ये पाँच पॉइंट छः है ही, और इस पाँच को मैं ऐसे रहने देता हूँ। यहाँ से दस की घात प्लस में दो और दस की घात यहाँ से माइनस में चार, तो माइनस में दो रह गई। दस की घात इसमें से दो कम हो जाती है तो दस की घात प्लस में सात, और जब वो बट्टे से ऊपर जाएगी तो दस की घात माइनस में सात ऊपर रह जाएगी। दोस्तों ये जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है मीटर में, दस की घात माइनस चार प्लस में चार भी यहाँ पर पड़ा है, ये वाला दस की घात प्लस में चार। जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो पॉइंट नाइन, इसका पाँच से हमने इसको डिवाइड कर दिया तो point five point six into ten the power minus three, और जब यहाँ से हम इस डेल्टा एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, पॉइंट हटाएंगे, तो इसे हम लिख सकते हैं नब्बे बट्टे में छप्पन गुणा दस की घात माइनस चार, तो नब्बे के अंदर छप्पन का भाग जाएगा एक बार में, फिर हमारे पास में सेंस रह गया है चौंतीस, चौंतीस में चला जाएगा 340, 340 के अंदर ये लगभग चला जाएगा दोस्तों छः बार में, तो जीरो पॉइंट एक छः गुणा दस की घात माइनस तीन ये आएगा आंसर मीटर में। और इससे हम यदि मिलीमीटर में लिखें तो जीरो पॉइंट एक छः मिलीमीटर भी लिख सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारी पाठ्य पुस्तक का फोर्थ एग्जाम्पल।